दोस्तों, आप सबका अपना गोल्डन भैया, आप लोगों ने इतना प्यार किया, मुझे ये उम्मीद नहीं थी, सच बताऊं ना, कि मैं यार एक यूट्यूबर बनूंगा और हमारे मिलियन में सब्सक्राइबर होंगे। टू बी ऑनेस्ट बोलूँ ना, हमारा ब्रेकअप हुआ था यार, तो मुझे लगा यार कि माइंड बहुत डिस्टर्ब था, कभी यहाँ कभी वहाँ, माइंड भागता रहता था। तो मुझे लगा यार कि उस टाइम को क्या किया जाए। फिर मैंने यूट्यूब पे दिया कि थोड़ा बहुत यार वीडियोस वगैरह बनाएंगे, बात करेंगे तो सारी चीज़ें सही रहेंगी। लेकिन समय के साथ ऐसा हुआ कि यूट्यूब में मुझे मज़ा आने लगा और मुझे लगा यार कि कर सकते हैं। तो आपके सामने आपका अपना गोल्डन भैया है। ज़ीरो से स्टार्ट किया था और यहाँ तक की जर्नी तय कर दी है आप लोगों ने, और आगे भी आप लोग मुझे बहुत प्यार करोगे, बहुत आगे तक जाएंगे हम सब साथ मिल करके। आप लोगों से जो बातें करने जा रहा हूँ वो यूट्यूब जर्नी की नहीं है, वो हमारी खुद की जर्नी की है और आप लोगों के लिए करने जा रहा हूँ। अगर आप लोग असफल होते हो ना, तो आप लोग किसी और को दोष मत दिया करो, उसके जिम्मेवार आप होते हो। आप लोग सोचते हो यार लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे, अरे सर जब आप सफल हो जाओगे ना, सजदा भी वही लोग करेंगे। उनको लगता है चलो अच्छा हुआ असफल हो गया, जी हुजूरी नहीं करनी पड़ रही है। आप इतने कैपेबल हो सर, दुनिया की सारी ताकतें आप हिला सकते हो। जब आप असफल हो, आपको लगे आप जीवन में कुछ नहीं कर सकते हो ना, उस वक्त आप सोचना अमेरिका के उन प्रेसिडेंट के बारे में जिसका नाम था अब्राहम लिंकन। हम सब कर सकते हैं एक्चुअल में, लेकिन हम करना नहीं चाहते हैं। असफल अगर आप होते हो तो उसके जिम्मेवार आप हो और कोई नहीं है। सर आप क्यों नहीं चलते हो बेंटली से? आप जैगुआर क्यों नहीं ले रहे हो? क्यों नहीं मर्सिडीज ले रहे हो आप? क्योंकि आप लेना ही नहीं चाहते हो। बहुत करेक्ट बात कर रहा हूं, आप लोगों को मेरी बातें बुरी लगेंगी। और मैं देखता हूं ना, कुछ लोग अपने टाइम को काटते हैं, उनको लगता है मेरा टाइम कट जाए यार। सर टाइम को आप नहीं काट रहे हो, टाइम आपको काट रहा है। आप में इतना सामर्थ्य है, अगर आप अपने अंदर को पहचान गए, मुझे अडानी बनने में देर नहीं लगेगा। 125 बिलियन डॉलर का नेटवर्थ बनाने में टाइम नहीं लगता है, माइंड सेट लगता है। देखता हूँ बहुत सारे लोग मॉर्निंग स्टेटस लगाते हैं कि मैं यहाँ से आया, ये करके आया। सर मैं आप लोगों से बोलना चाहता हूँ, स्टेटस लगाने से स्टेटस नहीं बनता है, स्टेटस बनाने से स्टेटस बनता है। वरना हर आदमी स्टेटस लगाकर अपना स्टेटस बना लेता। और मैं देखता हूं लोग गवर्नमेंट जॉब के पीछे भागते हैं। सर आप क्यों जाते हो गवर्नमेंट जॉब के पीछे? गवर्नमेंट जॉब करनी है, आईएएस बनो। आईएएस क्यों नहीं बनते हो? बाकी सब तो नौकरियां हैं सर। बिजनेस करो, अपने आप को समझो। पास खाने के लिए नहीं है दो वक्त का ना, तो टेंशन मत लो।
और इतिहास तभी बनता है जब आप सोचते हो। लोगों को लगता है ना कि जो अच्छे स्कूल में पढ़ते हैं, अच्छे कॉलेज में, वो इतिहास बनाते हैं। आप इतिहास उठाकर देख लो, मैंने आज तक तो नहीं देखा। हम जैसा पागल, आप जैसा पागल ही कोई आता है और इतिहास में अपने नाम को बनाता है। अपने टाइम को मत काटो, अपने टाइम को सही जगह पे इन्वेस्ट करो, क्योंकि वो टाइम आपको महान बनाएगा। समय के साथ सब कुछ बदल जाएगा। अगर अभी आप नहीं कर पाओगे ना, फिर ना ही वो वक्त रहेगा, ना ही वो हालात रहेंगे कि आप जीवन में कुछ कर पाओ। सही टाइम, सही राइट टाइम है ये। देखो मेरे घड़ी की सुई चल रही होगी कंटिन्यूअसली, ये घड़ी कभी रुकती नहीं है, हमेशा चलती रहती है। आपका वक्त बहुत कीमती है, अपने वक्त को ऐसे जाया मत करो। बाद में आप बोलोगे कि मैं कुछ नहीं कर पाया लाइफ में। आपकी जब ये चालीस साल के ऊपर हो जाएगी ना, तो कोई नहीं पूछेगा आपकी कितनी गर्लफ्रेंड है और कितनी थी, क्योंकि आप उस वक्त अपने जीवन से बहुत दूर जा चुके होगे। हर आदमी केएफसी का ओनर नहीं बन जाता सर, उन्होंने भी जीवन में स्टार्टिंग से मेहनत की थी। अब मुझसे बेहतर बन सकते हो, अडानी से बेहतर बन सकते हो, इलन मस्क से आप बेहतर बन सकते हो। आप काम तो करो, स्टार्टिंग दो, बेस दो, बेस को इतना मेंटेन करो ना, दुनिया की कोई ताकत तुम्हें हिला नहीं सकती। अपने माइंडसेट को इतना फोकस रखो ना, दो सौ रुपए वाले जगह पे रहो तब भी वही फील आए, और सेवन स्टार में रहो तब भी वही फीलिंग आए। माइंडसेट ही सब कुछ है। जिस दिन आप अपने माइंडसेट को समझ गए ना, दिमाग यहां से अगर आपने अपने आप को सोच लिया, ये बहुत स्ट्रांग चीज है, दुनिया को हिलाया जा सकता है। और वो आप हिलाओगे, हम हिलाएंगे। अगर हम नहीं हिला पाते हैं तो फिर हम असफल हैं, फिर हम स्वीकार करते हैं कि हम असफल हैं। आपके पास पैसे नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, कमाओ, कंघी बेच लेना रोड पे, लेकिन नौकरी मत करना। जूते साफ कर लेना, लेकिन नौकरी मत करना, नौकर मत बनना सर। बिजनेस बनाना, इंपायर खड़ा करना, खुद के लिए अमीर बनो, किसी और के लिए अमीर मत बनो कि मैं पैसे कमा लूंगा तो मैं ये कर लूंगा, वो कर लूंगा तो मेरी गर्लफ्रेंड वापस आ, आएगी। वो जा चुकी है, उसको जाने दो, वो किसी और के पास है, उसको रहने दो। आपको क्या करना है? दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी नंबर मत काउंट करो, खुद का अकाउंट काउंट करो, खुद के बैंक बैलेंस को काउंट करो। और अमीर बनने का मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूं। वैसे तो कोई फॉर्मूला नहीं हार्ड वर्किंग के अलावा। सबसे पहले आप अपना पैन कार्ड, पासपोर्ट, आपके कम से कम पाँच से आठ बैंक में आपके अकाउंट होने चाहिए। और चौथी चीज़ हार्ड वर्क, जिस पे सब कुछ टिका होता है। तो ये हमारा बेस होता है, इसको आप मेंटेन करके रखो। अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं, सबसे पहले क्या आता है? Hard work. Hard work करोगे तभी सारी चीज़ें जुड़ेंगी। पासपोर्ट बनवाने से, दुबई जाने से आपकी ज़िंदगी नहीं बदलेगी। गर्लफ्रेंड घुमाने से क्या होगा? अभी हमारी एज है 22 साल से 25 साल की जो हमारी एज होती है ना, यही कुछ कर गुजरने की है। अगर हम खुद को बनाने में खुद का वक्त नहीं देंगे ना, तो लोग आपके वक्त का फायदा उठा करके अमीर बनेंगे और आपको पता है क्या मिलेगा? सिक्के, जिसके आप हकदार रहोगे। अपनी कमियां को देखो ना, कमियां कहाँ है। और अगर कमी भी है ना, तो मत देखो कि कितनी कमियां हैं, सोचो कि जो है उसको स्वीकार करो और स्टार्ट करो। आपको लगता है मैं कैपेबल नहीं हूं, मैं ये नहीं कर सकता हूं। सर मैं आपको अपनी कहानी बताऊं, जब मैं आईआईटी के अंदर गया ना, तो मैं यूपी बोर्ड से मेरा हाई स्कूल था और इंटर मैंने डीपीएस से पढ़ाई की थी। तो मैंने ये देखा कि यार वहां की दुनिया अलग थी, लाइफ अलग थी, लेकिन आईआईटी मुझे कभी अलग नहीं लगी, क्योंकि मेरे सिलेबस से ही थी, लोग अलग थे, छोटे छोटे गांव से लोग आए थे, ये अलग थे, अमीरी वाली अलग नहीं थे। टिफिन बॉक्स लेकर के आते थे कॉलेजेस में। सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के बाद क्या होता है, बहुत सारे हमारे मित्र, मैं आपको बताऊं, मेरा एक दोस्त था, कहीं नाली में पी के पड़ा रहता था वो, समझाया बहुत नहीं समझा, आज किसी गवर्नमेंट कॉलेज में टीचर है और मुझे फोन करता है, विवेक मैं असफल हूं। तो मैं उसको बोलता हूं तुम अपनी वजह से असफल हो, क्योंकि तुम्हारी थिंकिंग नहीं थी सफल बनने की। तो आप अपनी सफलता को डिजर्व करते हो और आप मेहनत करो। और अगर विवेक गोल्डन कर सकता है तो आप सब भी कर सकते हो। इंसान गैरों से झूठ बोल सकता है, खुद से नहीं। खुद क्या हो, आपकी जेब में कितने रुपए हैं ये मायने रखता है सर। गैरों से तो हम सब झूठ बोलेंगे। वॉलेट में पैसे मत बढ़ाओ, अकाउंट में बढ़ाओ, जीरो कमाओ, जीरो की वैल्यू है। हमारी बातें अगर आप लोगों को बुरा लगी होगी तो मैं उसके लिए अभी से सॉरी बोल देता हूं, लेकिन मुझे सॉरी नहीं बोलना चाहिए क्योंकि मैं सही बातें कर रहा हूं। मेरा भी सपना है सर कि मैं अडानी बनूं और मैं अपने सपने के लिए रात दिन मेहनत करता हूं और मुझे बनना चाहिए। अगर मैं अडानी नहीं बन सकता तो बेकार है फिर मेरी जिंदगी में आना। कंपटीशन उससे रखो ना जो उस कंपटीशन में उस लायक हो।
मुझे बनना है सर अडानी, और बनेंगे, लेकिन मैं चाहता हूं आप सब हमारे साथ रहें। मैं सच बताऊं, मैं यूट्यूब पे पैसा कमाने नहीं आया हूं, और मैं यूट्यूबर बनने तो बिल्कुल नहीं आया था। ये तो आप लोगों का प्यार है कि आप लोगों ने यहां तक पहुंचा दिया। जिस दिन मुझे लगेगा, मैं सर, मैं आप लोगों की एक बात बोलता हूं, मैं यहां एंटरटेनमेंट करने नहीं आया हूं। मैं चाहता हूं कि आप लोग कुछ ना कुछ सीखो मुझसे, और मैं आप लोगों से बहुत कुछ सीख सकूं। अगर ये नहीं है तो फिर बेकार है यार। मैं शाहरुख खान नहीं हूं सर, मैं अमिताभ बच्चन नहीं हूं, मैं सलमान खान नहीं हूं सर। मेरे गाल, मेरे बाल उतने अच्छे नहीं है। आप अपने आप को इतना डेयरिंग बनाओ ना यार, राष्ट्रपति के सामने भी आप खड़े रहो ना तो लगे कि हाँ आप खड़े हो। दूसरों से खुद को कम क्यों समझते हो? मत समझो, तुम उससे ज्यादा कैपेबल हो। चलो बाकी जय हिंद, जय भारत। और आप लोग दिल से, और अपने, और एक चीज, अपने अंदर खुददारी लाओ, खुददार बनो। लव you. मेरी बातें आपको बुरा लग सकती हैं, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके भविष्य के लिए है वो। Love you guys. और आप लोग मेहनत करो यार, मेरे को बहुत अच्छा लगेगा सच में। हम सब यूथ साथ मिलकर के अपने देश को नंबर वन पे ले जाएंगे, और हम सब साथ मिलके काम करेंगे यार। बाकी लव you, आप लोगों को करना है।